Hello everyone, welcome to the Learning Platter CS and in today's class we are going to discuss compilers. तो चलिए स्टार्ट करते हैं सबसे पहले कंपाइलर्स के मीनिंग से। तो देखिए हम सी लैंग्वेज में प्रोग्राम्स बनाते हैं, सी प्लस प्लस में बनाते हैं, जावा में बनाते हैं, तो वहाँ पे हम हमेशा क्या कहते हैं कि कंपाइल करके देख लेते हैं प्रोग्राम को, है ना। तो वहाँ पे हम ये सोचते हैं कि पता नहीं सिर्फ एरर्स डिटेक्ट करने के लिए होता है कंपाइलर, बट ऐसा नहीं है। कंपाइलर क्या कर रहा है, ठीक है, तो वहाँ पे प्रोग्राम्स रन करते हुए हमारे माइंड में ये होता है सिर्फ शायद ये आ, क्या करेगा, एरर्स ही डिटेक्ट करेगा। अदरवाइज हमें पता होता है कि एक सॉफ्टवेयर है जो हाई लेवल लैंग्वेज से हमारे कोड को किस में कन्वर्ट कर देगा, लो लेवल लैंग्वेज में, ठीक है। तो जो कंपाइलर है देखिए वो क्या है, एक सॉफ्टवेयर है जो कन्वर्ट करेगा हाई लेवल लैंग्वेज कोड से, कोड को किस में, लो लेवल लैंग्वेज कोड में, ठीक है। अब देखिए सिस्टम सॉफ्टवेयर भी होते हैं और एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर भी होते हैं। दो तरह के सॉफ्टवेयर होते हैं, system software and application software. तो कंपाइलर हमारा किस तरह का सॉफ्टवेयर है, कंपाइलर हमारा सिस्टम सॉफ्टवेयर है, ठीक है। क्या है, सिस्टम सॉफ्टवेयर है। अब देखिए it list out all the errors if the input code does not follow the rules of its language. तो जिस भी लैंग्वेज में हम वर्क कर रहे हैं वो उस लैंग्वेज का जो भी हमने प्रोग्राम बनाया, अगर वो उस लैंग्वेज के रूल्स को फॉलो नहीं करता है तो वो क्या करेगा, एरर जनरेट करेगा और हमें मैसेज भी दे देगा। अब देखिए कंपाइलर किससे फास्टर होता है, इंटरप्रेटर से, क्योंकि कंपाइलर क्या करता है, पूरे कोड को एक बार में ही कन्वर्ट कर देता है, ठीक है। लेकिन इंटरप्रेटर हमारा लाइन बाय लाइन कन्वर्ट करता है, तो इस वजह से कंपाइलर क्या रहेगा, फास्ट रहेगा। अब देखिए जो सोर्स प्रोग्राम होता है वो क्या होता है, जो भी प्रोग्राम हम दे रहे हैं, ठीक है, जो भी हम प्रोग्राम कंपाइलर को एज इनपुट दे रहे हैं, जो भी हाई लेवल लैंग्वेज में प्रोग्राम हमने डिज़ाइन की है वो क्या होता है, सोर्स प्रोग्राम होता है। जो कन्वर्ट करके हमें मिलता है वो क्या होता है, ऑब्जेक्ट कोड होता है, ठीक है। तो हाई लेवल लैंग्वेज का प्रोग्राम, कोई भी कोड हम किसे दे रहे हैं, कंपाइलर को दे रहे हैं, अब वो कन्वर्ट करके हमें किस में दे रहा है, मशीन लैंग्वेज में दे रहा है, ठीक है। तो देखिए प्री प्रोसेस्ड कोड मिलता है कंपाइलर को, सोर्स कोड होता है, पहले प्री प्रोसेसर आता है, वो अपना काम करता है और वो कोड किसे मिलता है, कंपाइलर को। अब कंपाइलर क्या करेगा, कंपाइल करके टारगेट असेंबली कोड जनरेट करेगा। अब असेंबलर के पास, असेंबलर क्या देगा, रिलोकेटेबल मशीन कोड जनरेट करता है और वो किसके पास जाता है, लिंकर के पास जाता है। अब वो क्या जनरेट करता है, एग्जीक्यूटेबल मशीन कोड जनरेट करता है और फिर लोडर के पास जाता है। लोडर क्या करेगा, अब उसको मेमोरी में लोड करेगा और जब भी हम एग्जीक्यूट करना चाहते हैं तो उस प्रोग्राम को हम एग्जीक्यूट कर सकते हैं। Then देखिए top most compilers used according to the computer languages. अब हर लैंग्वेज का अपना क्या होता है, कंपाइलर होता है। ऐसा नहीं होता कि सी वाला कंपाइलर ही जावा में वर्क कर रहा है, जावा वाला ही पाइथन में वर्क कर रहा है, इस तरह से नहीं होता है, ठीक है। तो देखिए सी में जब भी हम वर्क करते हैं तो कौन से कंपाइलर्स यूज कर रहे होते हैं, turbo C compiler, tiny C compiler, G C C, portable C compiler. इसी तरह से सी प्लस प्लस में वर्क करेंगे तो G C C, C language, then we have Dev C plus plus, Intel C plus plus, quad block. Java में हमारे पास Eclipse I D, NetBeans, J developer, इसी तरह से पाइथन में C Python, J Python, Wing, Spyder, ठीक है, डिफरेंट लैंग्वेजेस में डिफरेंट कंपाइलर्स वर्क करते हैं, ठीक है, क्योंकि वो किसके अकॉर्डिंग बने, उस पर्टिकुलर लैंग्वेज के रूल्स के अकॉर्डिंग ही डिज़ाइन किए हुए हैं और अकॉर्डिंगली ही क्या करेंगे, वो वर्क करेंगे। तो देखिए अगर हम बात करते हैं फेजेस ऑफ अ कंपाइलर की, तो नंबर ऑफ फेजेस हैं हमारे कंपाइलर में। अगर बात करें तो देखिए ये डिफरेंट फेजेस हैं, लेकिन अगर हम कैटेगराइज करते हैं टू डिफरेंट फेजेस में, तो कौन-कौन सी मेन फेजेस बनती है, analysis phase and synthesis phase, ठीक है। कौन सी दो मेन फेजेस हैं, analysis phase and synthesis phase. इसमें आगे फर्दर स्टेप्स कह लेंगे हम या फर्दर फेजेस हैं, ठीक है। तो देखिए सबसे पहले आती है हमारी एनालिसिस फेज। एनालिसिस फेज क्या करेगी, क्रिएट करेगी intermediate representation from the given source code, ठीक है। तो ये क्या करती है, इंटरमीडिएट कोड जनरेट करती है बेसिकली, ठीक है। एनालिसिस फेज क्या करेगी, अगर एक वन लाइन में हम देखें तो इंटरमीडिएट कोड जनरेट करेगी सोर्स कोड से। और सिंथेसिस फेज क्या करेगी, इक्विवेलेंट टारगेट प्रोग्राम जनरेट करेगी इंटरमीडिएट रिप्रेजेंटेशन से, ठीक है। जो भी हमारा इंटरमीडिएट कोड होगा वहां से क्या करेगी, टारगेट प्रोग्राम क्रिएट करेगी। तो देखिए ये अगर हमारा सोर्स कोड है, सबसे पहले हमारे पास आई एनालिसिस फेज, इसने क्या कन्वर्ट, किसमें कन्वर्ट कर दिया सोर्स कोड को, इंटरमीडिएट कोड में इंटरमीडिएट रिप्रेजेंटेशन आ गई। फिर हमारा किसके पास जाएगा, सिंथेसिस फेज के पास, और जो किस क्या जनरेट करके देगा हमें, मशीन कोड जनरेट करके देगा। तो देखिए जो एनालिसिस फेज होता है ये फ्रंट एंड पे वर्क करता है, और जो सिंथेसिस फेज होता है ये बैक एंड पे वर्क करता है, ठीक है। ये आपने याद रखना है, यहाँ से क्वेश्चंस पूछ लिए जाते हैं। तो देखिए एनालिसिस फेज से देखते हैं, तो एनालिसिस फेज को क्या बोल रहे हैं हम, front end of the compiler. क्या बोल रहे हैं इसे हम, front end of the compiler. तो एनालिसिस फेज क्या करेगी, रीड करेगी सोर्स प्रोग्राम, डिवाइड करेगी into core parts and then check for lexical, grammar and syntax error, ठीक है। Lexical errors, grammars, grammar error, grammatically जो भी एरर होंगी या सिंटेक्स एरर कौन चेक कर रहा है, एनालिसिस फेज पर हो रहा है ये सब काम। सो एनालिसिस फेज क्या जनरेट करेगी, इंटरमीडिएट रिप्रेजेंटेशन जनरेट करेगी, ठीक है। और जो आगे फर्दर किसको दे दिया जाएगा, एज इनपुट सिंथेसिस फेज को दे दिया जाएगा। अभी देखिए सिंथेसिस फेज को हमने क्या बोला, back end of the compiler, और ये क्या जनरेट करेगा, टारगेट प्रोग्राम जनरेट करेगा with the help of intermediate source code. और यहाँ पे हम सिंबल टेबल की देखिए बात कर रहे हैं, इसको अभी देखेंगे, इस यहाँ से भी क्वेश्चंस पूछ लिए जाते हैं जनरली, यूजीसी नेट में भी बहुत सिंपल सिंपल क्वेश्चंस आ जाते हैं इससे रिलेटेड, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे अब हम फेजेस की बात करें तो देखिए यहाँ ये हमारा क्या है, एनालिसिस फेज, ठीक है। इस एनालिसिस फेज में हम क्या-क्या चीज़ें कर रहे हैं, लेक्सिकल एनालिसिस एक स्टेप हो गया हमारा, फेज हो गया, then syntax analysis, semantic analysis, then intermediate code generation, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए ये सब चीज़ें क्या है, मशीन इंडिपेंडेंट है, ठीक है। ये क्या है, मशीन इंडिपेंडेंट है, और ये क्या है, मशीन डिपेंडेंट है, ठीक है। ये क्या है, मशीन डिपेंडेंट। ये जो दो फेजेस हैं आपकी लास्ट की, ये क्या है, मशीन डिपेंडेंट, और फर्स्ट फोर फेजेस जो हैं ये क्या है, मशीन इंडिपेंडेंट, ठीक है। और इन्हें क्या बोल रहे हैं हम, फ्रंट एंड, ये क्या है, बैक एंड। तो देखिए क्या रहेंगी ये, सबसे पहले तो आपने फेजेस याद रखनी है, lexical analysis, syntax analysis, semantic analysis, intermediate code generation, code optimization and target code generation. अब देखिए लेक्सिकल एनालिसिस पे कौन वर्क करता है, लेक्सिकल एनालाइजर होता है। Then syntax analysis पे सिंटेक्स एनालाइजर होता है, सेमेंटिक एनालिसिस पे सेमेंटिक एनालाइजर है, कोड जनरेटर है, कोड ऑप्टिमाइजेशन ऑप्टिमाइजर है, देन टारगेट कोड जनरेशन है। अब देखिए सब जगह हम क्या यूज़ कर रहे हैं, एरर हैंडलिंग भी कर रहे हैं, ठीक है, सब जगह हम क्या कर रहे हैं, एरर हैंडलिंग भी कर रहे हैं। और एक चीज़ और हम देख रहे हैं क्या है ये सिंबल टेबल। तो तो देखिए एनालिसिस फेज को हमने देख लिया कि इस फेज में क्या हो रहा है। अब देखिए चार चीज़ें हम इसमें यूज़ कर रहे हैं, lexical analyzer, syntax analyzer, semantic analyzer and intermediate code generator. अब देखिए जो लेक्सिकल एनालाइजर है ये क्या करेगा, जो आपका कंप्लीट प्रोग्राम है, ठीक है, आपने एक प्रोग्राम बनाया हुआ है, ठीक है, इंट मेन एंड एंड ये सब करके आपने क्या बनाया, एक प्रोग्राम बना लिया। अब उस प्रोग्राम को किस में डिवाइड करेगा, टोकन्स में डिवाइड करेगा, ठीक है। लेक्सिकल एनालाइजर क्या करेगा, प्रोग्राम को टोकन्स में डिवाइड करेगा। सिंटेक्स एनालाइजर क्या करेगा, रिकॉग्नाइज करेगा sentences in the program using the syntax of the language, ठीक है। अब क्या करेगा, रिकॉग्नाइज करेगा जो भी आपने सेंटेंसेस लिखे हुए हैं प्रोग्राम में, उसे सिंटेक्स के अकॉर्डिंग क्या करेगा, एनालाइज करेगा, रिकॉग्नाइज करेगा, ठीक है। अब सेमेंटिक एनालाइजर क्या करेगा, चेक करेगा static semantics of each construct, ठीक है, कि अभी वो रूल्स के अकॉर्डिंग है नहीं है, क्या चीज़ है, ठीक है, जो भी चीज़ें हमने प्रोग्राम में लिखी हुई हैं। अब हम कई बार गलती करते हैं तो वो हमें पकड़ लेता है कंपाइलर, ठीक है, ऐसे नहीं है कि सीधा ही एग्जीक्यूट कर देगा कोड को, नहीं, ठीक है ना। तो यहाँ पे हमें हमें ऑब्जेक्ट कोड जनरेट करके दे देगा, ऐसा नहीं होता है, ठीक है, क्योंकि वो क्या करेगा, चेक करेगा, हर एक चीज़ चेक करेगा जो कि रूल्स के अकॉर्डिंग है या नहीं है। अब इंटरमीडिएट कोड जनरेटर क्या करेगा, देखिए जनरेट करेगा एब्स्ट्रैक्ट कोड, ठीक है, जो आगे फर्दर हमारा किसके पास चला जाएगा, नेक्स्ट फेज के बाद जो क्या है, सिंथेसिस फेज है, ठीक है। तो यहाँ पे हमारे ये जो फोर स्टेप्स आ जाते हैं इसमें, ठीक है। अगर क्वेश्चन में आपके पास इन्हें ही फेजेस भी बोल देते हैं कि सिक्स फेजेस हैं हमारे कंपाइलर की, ठीक है, या अगर हम इन्हें पर्टिकुलर फेज बोलें तो ये स्टेप्स भी बोल सकते हैं हम, ठीक है। तो दोनों तरह से आपने याद रखना है कि दो मेन फेजेस हैं, एनालिसिस और सिंथेसिस फेज, और अगर हम उन्हें इलेबोरेट कर दें और आगे तो हमारी मेन कितनी फेजेस कितनी बन जाएंगी, सिक्स फेजेस बन जाएंगे। अब देखिए जो सिंथेसिस फेज है इसमें हमारी दो चीज़ें काम आ रही है, code optimizer and code generator. अब यहाँ पे कोड ऑप्टिमाइजर क्या करेगा, ऑप्टिमाइज करेगा जो भी हमारा कोड एब्स्ट्रैक्ट कोड जनरेट किया इंटरमीडिएट कोड ने, जनरेटर ने, उससे क्या करेगा, ऑप्टिमाइज करेगा। और कोड जनरेटर क्या करेगा, ट्रांसलेट करेगा abstract intermediate code into specific machine instructions में, ठीक है। तो यहाँ पे ऑप्टिमाइज करना, ऑप्टिमाइज बात करते हैं जर्नली कि हाँ ऑप्टिमाइज करने से क्या होता है, एफिशिएंसी बढ़ती है, ठीक है ना, और वो कम टाइम में हमारा जो प्रोग्राम है वो एग्जीक्यूट हो पाएगा। तो टाइम को बेसिकली हम यहाँ पे कंसीडर करते हैं और उससे जो भी हमारा कोड होता है, लाइक अगर हमने लिखा है, चलो वो आगे ऑप्टिमाइजेशन में ही देखेंगे, ठीक है। नेक्स्ट हमारे पास आता है सिंबल टेबल। तो देखिए सिंबल टेबल क्या है, एक डेटा स्ट्रक्चर है that is created and maintained by the compiler in order to keep track of semantics of variable, ठीक है। तो ये एक डेटा स्ट्रक्चर है, ये आपने याद रखना है। ये क्वेश्चन इसी तरह से as it is UGC NET में आया है लास्ट टू लास्ट ईयर, ठीक है। वहाँ पे पूछा गया था डेटा स्ट्रक्चर बताइए जो कंपाइलर मेंटेन करता है या क्रिएट करता है, ठीक है। और चार ऑप्शंस दी हुई थी जिसमें से एक ऑप्शन थी सिंबल टेबल, ठीक है। तो ये आपने ये ध्यान रखना है कि सिंबल टेबल एक डेटा स्ट्रक्चर है जो क्रिएट और मेंटेन किया जाता है किसके द्वारा, कंपाइलर के थ्रू, ठीक है, to keep track of semantics of variables. So that is it stores information about the scope and binding information, ठीक है। तो स्कोप और बाइंडिंग इंफॉर्मेशन uh, देखता है ये जो भी डिफरेंट वेरिएबल्स हैं उससे related. Then information about instances of various entities like variables, function names, classes, objects. तो ये सारा रिकॉर्ड कौन रखता है, सिंबल टेबल रखता है, ठीक है। It is built in lexical and syntax analysis phase. तो ये बिल्ट इन होता है कि इसमें lexical and syntax analysis phase में। The information is collected by the analysis phase of the compiler and is used by synthesis phase of the compiler to generate code. ठीक है, कलेक्ट कौन करता है इस, इसके ये सारी इंफॉर्मेशन एनालिसिस फेज कलेक्ट करता है, ठीक है, और यूज कौन करता है, सिंथेसिस फेज यूज करता है। और it is used by the compiler to achieve compile time efficiency as well. तो देखिए क्या क्या आइटम स्टोर की जाती हैं सिंबल टेबल में, variable names and constants, procedures and function names, literal constants and strings, compiler generated temporaries, labels in source languages, ठीक है। ये सब चीज़ें क्या स्टोर की जाती हैं, सिंबल टेबल में स्टोर की जाती हैं। अभी देखिए इंफॉर्मेशन कौन सी कौन सी यूज़ की जाती है compiler, used by the compiler from symbol table. Data type and name, declaring procedures, offset in storage if structure or record, then a pointer to structure table, for parameters, whether parameters passing by value or by reference, number and type of arguments, base addresses, ये सारी चीज़ें यूज़ की जाती हैं कंपाइलर के by compiler from symbol table. अब देखिए इम्प्लीमेंटेशन की अगर बात करते हैं, यहाँ से भी पहले क्वेश्चन पूछा गया है, सिंबल टेबल की इम्प्लीमेंटेशन किस चीज़ चीज़ के थ्रू होती है। तो देखिए लिस्ट के थ्रू, जिसे हम एरेज भी कंसीडर कर सकते हैं, ठीक है, एरेज के थ्रू, लिंक लिस्ट के थ्रू, हैश टेबल के थ्रू और बाइनरी सर्च ट्री या सिर्फ ट्री भी लिखा आता है तो वो भी आपका करेक्ट आंसर है, ठीक है। तो किस किस चीज़ के थ्रू इम्प्लीमेंटेशन हो रही है सिंगल सिंबल टेबल की, list, link list, hash table and binary search tree, ठीक है। जो क्वेश्चन पूछा गया अभी डिस्कस करेंगे आगे।
अब देखिए क्लासिफिकेशन ऑफ एरर्स अगर देखें तो एरर्स को दो तरह से हम क्लासीफाई करते हैं, compile time errors and run time errors, ठीक है। During the execution of program जो भी एरर्स अकर होती हैं, ठीक है, तो वो क्या होती है, रन टाइम एरर। और जो कंपाइलेशन में हमें मिल जाती है एरर्स वो कौन सी होती है, कंपाइल टाइम एरर। अब देखिए कंपाइल टाइम एरर को हम डिवाइड कर सकते हैं lexical phase error, syntactic phase error और सेमेंटिक एरर में, ठीक है। अब देखिए लेक्सिकल फेस एरर में कौन कौन सी आएंगी, लाइक स्पेलिंग एरर है, then exceeding the length of the identifier, जो भी आइडेंटिफायर ले रहे हैं हम या कांस्टेंट ले रहे हैं उसकी जो लेंथ है वो एक्सीड कर रही है। Appearance of illegal character. Syntactic phase error में एरर किसी भी स्ट्रक्चर में, लाइक फॉर लूप में, इफ में, किसी में भी है। मिसिंग ऑपरेटर्स कुछ मिसिंग है, अनबैलेंस्ड पैरेंथेसिस है, ये सब क्या आ जाएंगे, syntactic phase errors. Then semantic phase errors में इनकम्पैटिबल टाइप ऑफ ऑपरेंट्स, ठीक है, कंपैटिबिलिटी नहीं है, तो वो किस में आएगा, सेमेंटिक फेस एरर में। अनडिक्लेयर्ड वेरिएबल है, not matching of actual argument with formal argument, ठीक है, जो भी हमारे आर्ग्यूमेंट्स हम पास कर रहे हैं तो वो वहाँ पे उन वो मैच नहीं कर रहे हैं, इंटीजर पास कर रहे हैं जो रिसीव करा रहे हैं वो फ्लोट में करा रहे हैं, ठीक है। तो ये सब डिफरेंट टाइप्स की जो एरर्स होती हैं ये भी कई बार पूछ ली जाती हैं एग्जाम में कि ये किस तरह की एरर है, ठीक है। कोई भी इनमें से आपको एक एरर दे दिया और पूछ लिया कि आउट ऑफ these three कौन सी एरर को बिलोंग करता है ये। नेक्स्ट स्टार्ट करते हैं लेक्सिकल एनालिसिस फेज। तो देखिए लेक्सिकल एनालिसिस जो है वो फर्स्ट फेज है कंपाइलर का, जिसे हम स्कैनर भी बोलते हैं, ठीक है। इसे हम स्कैनर भी बोलते हैं क्योंकि ये सब चीज़ को क्या करे, पूरे प्रोग्राम को क्या कर रहा है, स्कैन कर रहा है, ठीक है। जैसे हमारे फोटोकॉपी करते हैं तो स्कैन हो जाता है पूरा पेज, उसी तरह से ये क्या कर रहा है, स्कैन कर रहा है। तो देखिए यहाँ पे कन्वर्ट करेगा ये हाई लेवल इनपुट प्रोग्राम को into a sequence of tokens, ठीक है। लेक्सिकल एनालिसिस फेज क्या करेगा, first phase of the compiler जिसे हम स्कैनर भी बोलते हैं, ये क्या करेगा, जो हमारा पूरा प्रोग्राम है हाई लेवल इनपुट प्रोग्राम जो है उसे टोकन्स में कन्वर्ट कर देगा, ठीक है। टोकन्स में क्या करेगा, कन्वर्ट कर लेगा। और देखिए लेक्सिकल एनालिसिस फेज पे हम क्या यूज़ करते हैं, डिटर्मिनिस्टिक फाइनाइट ऑटोमेटा, ठीक है। हम क्या यूज़ करते हैं, फाइनाइट ऑटोमेटा यूज़ करते हैं, ये आपने याद रखना है। The output is a sequence of tokens that is sent to the parser for syntax analysis. अब देखिए इसको इनपुट दिया गया कंप्लीट, अब इसने क्या किया, टोकन्स जनरेट किए और नेक्स्ट फेज को ये एज इनपुट दे दिया जाएगा, ठीक है। अब देखिए टोकन होता क्या है, a lexical token is a sequence of characters, ठीक है। क्या है ये, एक सीक्वेंस ऑफ कैरेक्टर्स है that can be treated as a unit in the grammar of the programming language. अब देखिए जैसे हम इंग्लिश पढ़ते हैं, इंग्लिश ग्रामर होती है, हिंदी पढ़ते हैं, हिंदी ग्रामर होती है। अभी हमने इंग्लिश में लिखा, अगर मैं बोलना चाह रही हूँ he is a boy, ठीक है, अभी मैंने ये लिखा, इसकी बजाय मैंने लिख दिया ही आर अ बॉय, तो ये क्या हो जाएगा, मेरा सेंटेंस गलत हो जाएगा, क्योंकि ही के साथ क्या आना चाहिए, इज आना चाहिए। तो अब मुझे इंग्लिश लैंग्वेज में अगर वर्क करना है तो मुझे इंग्लिश ग्रामर के अकॉर्डिंग ही फ्रेम करने पड़ेंगे सेंटेंसेस। इंग्लिश ग्रामर के अकॉर्डिंग ही मैं इंग्लिश लैंग्वेज में वर्क करूँगी, अभी हिंदी ग्रामर के अकॉर्डिंग ही हिंदी लैंग्वेज में वर्क करेंगे। अब तो अब देखिए नेक्स्ट आपके पास यहाँ से क्वेश्चन क्या बनता है। यहाँ से क्वेश्चन आपका ये बनता है कि आपको नंबर ऑफ टोकन्स कैलकुलेट करने आ सकते हैं। ठीक है, ये पहले गेट में, नेट में सब जगह आए हुए हैं क्वेश्चंस, तो ये देख लेंगे हम किस तरह से कैलकुलेट करने हैं। तो देखिए यहाँ पे, अ, टोकन्स में ID, number, if, void, return, keywords, ये सब क्या आते हैं, टोकन्स में काउंट होते हैं। ठीक है, कि जितने भी ये चीज़ें हैं सब ये टोकन्स में आपकी काउंट होंगी। सेपरेटर्स में आपके पास ब्लैंक्स नहीं आएंगे, बट कॉमास जितनी तरह के भी होंगे, कोई भी ऑपरेटर्स होंगे, ये सब आपका इंडिविजुअल टोकन ट्रीट होता है। और नॉन टोकन्स में आपके कमेंट्स हैं, प्री प्रोसेसर डायरेक्टिव्स हैं, मैक्रोज हैं, ब्लैंक्स हैं, टैब्स हैं, न्यू लाइंस हैं, इन्हें आपने काउंट नहीं करना। ठीक है, इन्हें आपने टोकन्स में काउंट नहीं करना है। और, अ, साथ में एक और चीज़ जित आ, आगे करते हैं, चलिए कोई एग्जाम्पल में देखते हैं उसे। लेक्सीम तो ये क्या होता है, देखिए the sequence of characters matched by a pattern to form the corresponding token और a sequence of input characters that comprises a single token is called lexeme. ठीक है, तो यहाँ पे देखिए अगर ये कंप्लीट है तो ये क्या है, एक लेक्सीम। जितना भी डबल कोट्स में आ रहा है, ठीक है, ये भी डबल कोट्स में आ रहा है, ये क्या है, एक लेक्सीम है। ठीक है, जो भी डबल कोट्स में आ रहे हैं इस तरह से, ये क्या है, सिंगल लेक्सीम्स है। तो ये जो भी, अ, सीक्वेंस ऑफ कैरेक्टर्स है जो एक टोकन बना रहा है वो क्या है, लेक्सीम। अब देखिए जो लेक्सिकल एनालाइजर है ये फंक्शन किस तरह से करता है। सबसे पहले तो टोकनाइजेशन, that means divide कर देगा प्रोग्राम को टोकन्स में, then remove करेगा वाइट स्पेसेस। ठीक है, जितने भी वाइट स्पेस कैरेक्टर्स हैं उन्हें रिमूव करेगा, रिमूव करेगा कमेंट्स को भी। Then it also help provides help in generating error message by providing row numbers and column numbers. ठीक है, अब ये क्या करता है, एरर मैसेज भी जनरेट करता है जहाँ पे हमें रो नंबर और कॉलम नंबर भी हम जनरली हम देखते हैं, कंपाइल करते हैं प्रोग्राम एरर हो तो वहाँ पे स्पेसिफाइड होते हैं। ठीक है, तो वो चीज़ भी ये प्रोवाइड करता है। ठीक है, तो ये सारे फंक्शंस किसके होते हैं, लेक्सिकल एनालाइजर के। अब देखिए काउंट कैसे करना है हमने टोकन्स को। अब देखिए ये, अगर ये चीज़ दी हुई है आपको और आपको बताना है कितने टोकन्स हैं, तो आप कैसे करेंगे, one then two, after that three, then we have four, five, six, seven, eight, nine. ठीक है, टोटल आपके कितने हो गए, नाइन टोकन्स हो गए। अब इसी तरह से इस केस में अगर हम कैलकुलेट करें तो देखिए one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, then fifteen, sixteen, quote से कोट तक एक ही रहेगा, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty one, twenty two, twenty three, twenty four, twenty five, twenty six, twenty seven. तो इस पूरे कोड में अगर हम देखें तो ट्वेंटी सेवन टोकन्स हैं। ठीक है, आपने कैसे कैलकुलेट किया, जो भी आपके कोट्स वालों को सिर्फ आपने एक माना है, बाकी सब ब्रेसेस ओपन क्लोज ये सब अलग अलग ट्रीट करेंगे। ठीक है, one two three four Then five six seven eight nine ten quotes ये कोमा, ठीक है, eleven twelve thirteen fourteen fifteen sixteen, अब ये कोट से quote seventeen comma eighteen nineteen twenty twenty one twenty two twenty three twenty four twenty five twenty six twenty seven, ठीक है। तो टोटल कितने टोकन्स हो गए आपके, ट्वेंटी सेवन टोकन्स हो गए इस केस में। नेक्स्ट देखिए, आगे बढ़ने से पहले थोड़ा सा डिस्कस करते हैं ग्रामर के बारे में, ठीक है, क्योंकि हर जगह इसकी बात होगी तो थोड़ा सा देख लेते हैं, अदरवाइज ये ऑटोमेटा का पार्ट है, लेकिन यहाँ पे थोड़ा सा इस चीज़ को कवर करते हैं। तो देखिए जो ग्रामर्स है, अगर हम देखें प्रोडक्शन रूल्स के अकॉर्डिंग, ठीक है, टाइप ऑफ प्रोडक्शन रूल के अकॉर्डिंग तो चार तरह की होती है, टाइप ज़ीरो वन टू थ्री, ठीक है, चॉम्स्की हायरार्की के अकॉर्डिंग। और अगर हम देखें नंबर ऑफ डेरिवेशन ट्रीज के अकॉर्डिंग तो एम्बिगुअस भी हो सकती है और नॉन एम्बिगुअस हो सकती है। नंबर ऑफ स्ट्रिंग्स के अकॉर्डिंग रिकर्सिव होती है ग्रामर और नॉन रिकर्सिव होती है, ठीक है। तो देखिए अगर हम बात करते हैं चॉम्स्की क्लासिफिकेशन ऑफ हायरार्की की, तो यहाँ पे हमारे पास चार तरह की बताई हमने, ज़ीरो वन टू थ्री, ठीक है। तो ज़ीरो टाइप ये है, वन टाइप ये है, टू टाइप ये है और थ्री टाइप ये है, ठीक है। टाइप थ्री ग्रामर कौन सी है, regular grammar, context free and context sensitive and then recursive enumerable. यहाँ से सीधा सीधा क्वेश्चन आता है अगर आपने ये याद कर लिया, ठीक है, तो एक नंबर यहाँ से आपका पक्का है, ठीक है। एक क्वेश्चन यहाँ से जनरली पूछा जाता है, या तो ऑटोमेटा में आ जाएगा या कंपाइलर्स में आ जाएगा, कहीं ना कहीं ये क्वेश्चन आएगा ही आएगा, ठीक है। तो देखिए टाइप फोर में से zero one two three regular, context free, context sensitive and recursive enumerable, ठीक है। तो टाइप जीरो क्या है आपकी, टाइप थ्री क्या है रेगुलर ग्रामर, टाइप टू क्या है context free grammar, type one क्या है कंटेक्स्ट सेंसिटिव ग्रामर और टाइप वन क्या है अनरिस्ट्रिक्टेड ग्रामर या जिसे हम रिकर्सिव एन्यूमरेबल भी बोलते हैं। अब देखिए जो टाइप ज़ीरो लैंग्वेजेस हैं वो टाइप किसको फॉलो करेंगी, टाइप ज़ीरो ग्रामर को। Type one language type one grammar को, टाइप टू टाइप टू ग्रामर को, और टाइप थ्री लैंग्वेज जो होती है वो किसके थ्रू जनरेट होंगी, देखिए टाइप थ्री ग्रामर के थ्रू जनरेट होगी। जैसे हमने कहा कि इंग्लिश लैंग्वेज किसके थ्रू होगी, इंग्लिश ग्रामर के थ्रू होगी, ठीक है। तो इसी तरह से यहाँ पे रहेगा। तो देखिए यहाँ पे अब हम कौन सी लैंग्वेज के लिए कौन सा ऑटोमेटा यूज़ कर रहे हैं, रेगुलर के लिए हम क्या यूज़ कर रहे हैं, F A that is finite automata. Context free के लिए क्या यूज़ कर रहे हैं, P D A that is push down automata. Then context sensitive, इसके लिए क्या यूज करते हैं, linear bounded automata. Then we have recursive enumerable that is Turing machine, ठीक है। ये सब चीज़ें यूज़ की जाती हैं। ये एक, एक तो ये आपको पूरा याद रखना है, ठीक है, यहाँ से आपको क्वेश्चन मिलेगा पक्का।
अब देखिए जो टाइप थ्री है ग्रामर, जो रिकर्सिव रेगुलर ग्रामर है, ठीक है, जो रेगुलर ग्रामर है ये क्या है, सबसेट है किसका, टाइप टू का। Then type two किसका सबसेट है, देख भी पा रहे हैं आप, इससे डायग्राम से भी दिख पा रहा है, ठीक है। टाइप टू किसका है, टाइप वन का, टाइप वन किसका है, टाइप जीरो का, ठीक है। तो देखिए टाइप जीरो सभी तरह की जो लैंग्वेजेस हैं या सभी तरह का जो भी हमारा एक्सप्रेशंस बनेंगे, ठीक है, वो आ, किसके अंडर आएंगे, रिकर्सिव एन्यूमरेबल होंगे, then context sensitive, then context free, then regular वाला क्या बना हमारा, सिर्फ ये, ठीक है। अब देखिए जो हम आ, बात करें लेक्सिकल एनालाइजर की, वहाँ पे कौन सी लैंग्वेज यूज़ की जाती है, रेगुलर लैंग्वेज यूज़ की जाती है, ठीक है। तो देखिए रेगुलर लैंग्वेज कौन कौन सी होगी, जो लैंग्वेज एक्सेप्ट कर रहा है फाइनाइट ऑटोमेटा, जो रेगुलर एक्सप्रेशंस हैं या जो रेगुलर ग्रामर है, ये सब किस में आ जाएंगे, रेगुलर लैंग्वेज में आ जाएंगे, ठीक है। ये सब किस में आ गए, रेगुलर लैंग्वेज में आ गए। फाइनाइट ऑटोमेटा ने जो लैंग्वेज एक्सेप्ट की, जो जो रेगुलर एक्सप्रेशंस इसने जनरेट किए यूजिंग रेगुलर ग्रामर, और जो रेगुलर ग्रामर है वो भी किस में आ गई, रेगुलर लैंग्वेज में आ गई, ठीक है। तो ये रेगुलर लैंग्वेज होती है, ठीक है। और लेक्सिकल एनालिस एनालाइजर कौन सी लैंग्वेज यूज़ करता है, रेगुलर लैंग्वेज यूज़ करता है, ठीक है। फाइनाइट ऑटोमेटा इस फेज पे हमारा यूज़ किया जाता है। अब देखिए क्वेश्चन जो मैं बात कर रही थी आपसे गेट में आया हुआ है, नंबर ऑफ टोकन्स आपने कैलकुलेट करने हैं इस पर्टिकुलर स्टेटमेंट में। अब देखिए यहाँ पे क्या प्रिंट एफ, प्रिंट एक हो गया, वन हो गया, then braces के लिए आ गया, then quotes के लिए, ये कोट्स से लेकर कोट्स तक आपका क्या होगा, सिंगल कंसीडर होगा, अलग अलग काउंट नहीं करेंगे। Then ये वाला कॉमा आया, then आपके पास आया आई, ठीक है, comma, then ampersand I, ampersand I, braces close and then semicolon. तो टोटल कितने हो गए टोकन्स, टेन हो गए। Next question, in a compiler keywords of a language are recognised during, keywords जो हैं वो कब रिकॉग्नाइज होते हैं, parsing, code generation, lexical analysis, data flow. तो वो करेक्ट आंसर क्या है, lexical analysis. The lexical analysis for a modern computer language such as Java needs the power of which one of the following machine models in a necessary and sufficient sense? कौन सा यूज़ किया जाता है? तो देखिए हमने अभी बात की फाइनाइट स्टेट ऑटोमेटा, ठीक है, finite state automata. Push down automata नहीं होता है, पुश डाउन ऑटोमेटा है, ये भी ट्यूरिंग मशीन है, नहीं, सिर्फ जो टाइप थ्री वाला है वही यूज़ होता है लेक्सिकल एनालिसिस में, फेज में, ठीक है। और यहाँ पे लेक्सिकल एनालिसिस का ही पूछा गया है।
The output of given the consider the following statements, the output of a lexical analyzer is a group of characters. Total number of tokens in this statement are 11. Symbol tables can be implemented by using array and hash table but not tree. तो देखिए एक एक स्टेटमेंट को आपने ढंग से पढ़ना है। अब देखिए सबसे पहले तो ये कैलकुलेट हमने वही स्टेटमेंट है जो पहले चेक की है, तो उसमें कितने आ रहे थे, टेन आ रहे थे। अब पूछा हुआ है कौन कौन सी स्टेटमेंट्स ट्रू हैं, तीनों ट्रू हैं, कोई भी ट्रू नहीं है, सेकंड और थर्ड ट्रू है या सिर्फ फर्स्ट ट्रू है। अब देखिए सिंबल टेबल को हमने देखा था कि कैसे हम इम्प्लीमेंट करते हैं, वहाँ पे मैंने आपको बोला था याद रखना है। तो देखिए यहाँ पे आप एरे और हैश टेबल से बोला इसने और बोला ट्री से नहीं करते, लेकिन हमने देखा था बाइनरी सर्च ट्री से भी करते हैं। सो that means ये भी कर, not correct हो गया, ये भी not correct हो गया, तो सेकंड और थर्ड इसमें भी आ रहा है, ये भी गलत, ये भी गलत। अब फर्स्ट वाला देखिए तो इसमें क्या ग्रुप ऑफ कैरेक्टर्स नहीं मिलते हैं हमें, किस फॉर्म में मिलता है, टोकन्स की फॉर्म में मिलता है। ठीक है, किस में मिलेगा आउटपुट, टोकन्स की फॉर्म में मिलेगा, कैरेक्टर नहीं मिलेगा। That means जो ऑप्शन नंबर डी है वो क्या हो गई हमारी, करेक्ट हो गई, इनमें से कोई भी ट्रू नहीं है। नेक्स्ट हमारी फेज आती है देखिए syntax analysis phase. So syntax analysis phase को हम पार्सिंग भी बोलते हैं, लेक्सिकल एनालिसिस को हम स्कैनर भी बोलते हैं, और सेकंड फेज है हमारी सिंटेक्स एनालिसिस, इसमें इसे हम पार्सिंग भी बोलते हैं, क्योंकि यहाँ पे हमारा क्या जनरेट हो रहा है, पार्स ट्री जनरेट हो रहा है, या जिसे हम सिंटेक्स ट्री भी बोल देते हैं। ठीक है, so it takes the token produced by the lexical analysis. ठीक है, लेक्सिकल एनालिसिस जो फेज है, जो वो टोकन्स प्रोड्यूस करेगी वो किसे दे देगी, सिंटेक्स एनालिसिस को एज इनपुट दे देगी, और ये क्या जनरेट करेगा, पार्स ट्री जनरेट करेगा। अब देखिए इस फेज में क्या होगा, token arrangements are checked against the source code grammar, that is parser checks if the expressions made by the tokens is syntactically correct और नॉट. ठीक है, यहाँ पे सिंटेक्टिकली चेक देखा जाता है सिर्फ। ठीक है, नेक्स्ट फेज आती है सेमेंटिक, वहाँ पे सेमेंटिकली देखा जाएगा, यहाँ पे सिर्फ हम सिंटेक्टिकली देख रहे हैं। ठीक है, जो हमने डिफरेंट एरर्स देखी थी उसी के अकॉर्डिंग वही चीज़ें चेक होती हैं जर्नली। ठीक है, तो यहाँ पे पार्स ट्री क्या होगा, जनरेट होगा। तो देखिए इन्हीं में से क्वेश्चंस बन जाते हैं, इससे ध्यान से देखेंगे कि लेक्सिकल एनालाइजर क्या कर सकता है, सिर्फ टोकन्स को आइडेंटिफाई कर सकता है। ठीक है, with the help of regular expressions, with the help of regular expressions and pattern rules. अब लेक्सिकल एनालाइजर देखिए क्या कर सकता है, सिर्फ आइडेंटिफाई कर सकता है, वो चेक नहीं कर सकता सिंटेक्स को। ठीक है, क्योंकि रेगुलर एक्सप्रेशंस की क्या होती है, ये लिमिटेशंस होती है। ठीक है, वो सिर्फ रिकॉग्नाइज कर पा रहा है। ठीक है, तो देखिए lexical analyser can not check, can not check the syntax of a given sentence due to the limitations of regular expressions. तो रेगुलर एक्सप्रेशंस जो होते हैं वो चेक नहीं कर सकते balancing tokens such as parenthesis.
इस वजह से ये फेज जो हमारे सिंटेक्स एनालिसिस फेज है, ये क्या करती है, यूज़ करती है कंटेक्स्ट फ्री ग्रामर। ठीक है, ये फेज क्या यूज़ करती है, context free grammar which is recognised by push down automata. ठीक है, ये जो हमारी सिंटेक्स एनालिसिस फेज है, जो हमारी सेकेंड फेज है, ये क्या यूज़ करती है, देखिए कंटेक्स्ट फ्री ग्रामर यूज़ करती है और जिसे कौन रिकॉग्नाइज करता है, पुश डाउन ऑटोमेटा। ठीक है, ये टाइप वन है। टाइप वन ग्रामर कौन सी है, कंटेक्स्ट फ्री ग्रामर, और ऑटोमेटा कौन सा है, पुश डाउन ऑटोमेटा। ठीक है, यहाँ से जर्नली क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। ठीक है, तो ये चीज़ आपने याद रखनी है। अब देखिए जो सी एफ जी है, कंटेक्स्ट फ्री ग्रामर जो हम बोल रहे हैं, ये क्या है, सुपर सेट है रेगुलर ग्रामर का, है ना, क्योंकि ये वाला क्या है टाइप जीरो, ये टाइप वन आ गई, क्या आगे ये क्या हो जाएगा, सुपर सेट हो जाएगा, ये सब सेट है इसका। ठीक है, so that means every regular grammar, ये क्वेश्चंस पूछ लिए जाते हैं। देखिए सेंटेंसेस में, ऑप्शंस में ये क्वेश्चंस पूछ लिए जाते हैं कि कौन सा ट्रू है, तो कुछ आपको चीज़ें क्लिक कर सकती हैं उस टाइम पर। ठीक है, तो देखिए regular grammar is also context free. ठीक है, रेगुलर ग्रामर भी क्या है, कंटेक्स्ट फ्री ग्रामर है, बट रेगुलर जो कंटेक्स्ट फ्री ग्रामर है वो रेगुलर ग्रामर ज़रूरी नहीं है, हो वो हो भी सकती है और नहीं भी हो सकती। ठीक है, but there exist some problems which are beyond the scope of regular grammar. So C F G is a helpful tool in describing the syntax of a programming language. Next we have parse tree. तो देखिए पार्स ट्री क्या होता है और इसमें क्या चीज़ें इंपॉर्टेंट हैं, वो चीज़ें कवर करेंगे हम। ठीक है, तो देखिए process of deriving a string is called as derivation. तो देखिए अगर हमें निकालना है, suppose A A B B A B A, ठीक है, इस तरह से कुछ डिराइव करना है, जब भी हमें एक स्ट्रिंग डिराइव करना है उसका प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं, डेरिवेशन बोलते हैं। अब देखिए ज्योमेट्रिकली रिप्रेजेंट कर सकते हैं हम उस डेरिवेशन को। ठीक है, सबसे पहले स्टार्ट से हमने स्टार्ट किया तो ए बी आया, then हमारे पास ए बी आ गया। ठीक है, तो इस ऐसे हमारे पास ए ए बी स्ट्रिंग आ गई। ठीक है, इस तरह से जो हम ज्योमेट्रिकली रिप्रेजेंटेशन देते हैं उसे क्या बोलते हैं, पार्स ट्री बोलते हैं या डेरिवेशन ट्री बोलते हैं। अब देखिए जो डेरिवेशन की टाइप्स हैं वो कौन-कौन सी हो सकती हैं, लेफ्ट मोस्ट डेरिवेशन हो सकता है और राइट मोस्ट डेरिवेशन हो सकता है। ठीक है, डेरिवेशन कितनी तरह का हो सकता है, दो तरह का हो सकता है, left most derivation and right. तो देखते हैं लेफ्ट मोस्ट डेरिवेशन क्या होता है। So the process of deriving a string by expanding the leftmost non-terminal at each step is called as leftmost derivation.
ठीक है, तो यहाँ पे हम क्या करें, जो भी लेफ्ट में हमारे होगा, ठीक है, नॉन टर्मिनल, जो टर्मिनल है तो देखिए वहाँ तो हमने स्टॉप कर ही दिया, अभी जो नॉन टर्मिनल होते हैं वो कैपिटल से रिप्रेजेंट किए होते हैं, तो जो भी लेफ्ट मोस्ट नॉन टर्मिनल होगा जब हम उसे एक्सपैंड करते चले जा रहे हैं तो वो डेरिवेशन कौन सा होगा, लेफ्ट मोस्ट डेरिवेशन होगा। और जो भी ज्योमेट्रिकल रिप्रेजेंटेशन होगी लेफ्ट मोस्ट डेरिवेशन की तो वो क्या हो जाएगी, वो हमारी हो जाएगी लेफ्ट मोस्ट डेरिवेशन ट्री। ठीक है, तो इस तरह से सपोज हमने लिया तो यहाँ पे ये क्या बन गया, एक लेफ्ट मोस्ट डेरिवेशन ट्री हो गया। नेक्स्ट देखिए right most derivation. So the process of deriving a string by expanding the right most non terminal. जब हम राइट मोस्ट नॉन टर्मिनल को एक्सपेंड करते चले जा रहे हैं तो हमें क्या मिलेगा, राइट मोस्ट, वो क्या होगी हमारी राइट मोस्ट डेरिवेशन, और हमें क्या मिलेगा उससे, राइट मोस्ट डेरिवेशन ट्री मिलेगा। तो देखिए अनएम्बिगुअस ग्रामर्स अगर होंगी, अनएम्बिगुअस दो तरह की हमारी ग्रामर होती है। तो देखिए यहाँ पे किसके बेस पे, नंबर ऑफ डेरिवेशन ट्रीज के बेसिस पे, एम्बिगुअस और नॉन एम्बिगुअस, अनएम्बिगुअस। ठीक है, तो एम्बिगुअस क्या कहती है कि जब हमारे लेफ्ट डेरिवेशन ट्री और राइट डेरिवेशन ट्री जो हैं वो क्या होंगे, अलग-अलग होंगे। ठीक है, एम्बिगुअस मतलब कि जैसे हम कहते थे क-, कभी भी एम्बिग्यूटी आ रही है, ठीक है, प्रोग्राम्स में होता है एम्बिग्यूटी आ रही है, तो इसी तरह से ग्रामर भी एम्बिगुअस है। जब लेफ्ट मोस्ट डेरिवेशन ट्री और राइट मोस्ट डेरिवेशन ट्री जो है वो अलग-अलग आ रहे हैं। ठीक है, तो लेफ्ट मोस्ट डेरिवेशन और राइट मोस्ट डेरिवेशन अगर डिफरेंट पार्स ट्रीज, अ, रिप्रेजेंट करते हैं तो वो ग्रामर क्या होगी, एम्बिगुअस। और अगर लेफ्ट मोस्ट डेरिवेशन और right most derivation same parse tree देते हैं तो वो ग्रामर क्या है, अनएम्बिगुअस है। ठीक है, वो ग्रामर क्या है, non ambiguous, that means unambiguous है। ठीक है, तो ग्रामर यहाँ पे हमारे पास दो तरह की हो गई, किसके बेसिस पे, नंबर ऑफ डेरिवेशन ट्रीज के बेसिस पे, एम्बिगुअस एंड अनएम्बिगुअस। तो देखिए एम्बिगुअस ग्रामर कौन सी है, वो ग्रामर है एम्बिगुअस जब भी किसी पर्टिकुलर स्ट्रिंग के लिए, ठीक है, जब भी हम for any string generated by it, it produces more than one parse tree या डेरिवेशन ट्री या, अ, सिंटेक्स ट्री या लेफ्ट मोस्ट डेरिवेशन या राइट मोस्ट डेरिवेशन। ठीक है, जब भी एक से ज़्यादा बढ़ रहे हैं तो वो क्या हो जाएगी, ग्रामर एम्बिगुअस हो जाएगी। अनएम्बिगुअस कब होगी, जब एग्जैक्टली एक ही बनेंगे। ठीक है, एक ही बनेगा, या तो पार्स ट्री या derivation tree, left most derivation कह लीजिए या राइट मोस्ट डेरिवेशन, जब वो एक ही हो रही है, एक ही बन रही है। तो देखिए जैसे कई बार क्या होता है, एग्जाम में इस तरह का क्वेश्चन दे दिया जाता है कि इस ग्रामर को कंसीडर करिए और बताइए कि ये एम्बिगुअस है या नहीं है। ठीक है, तो आप क्या चेक करेंगे, left most derivation, right most derivation या पार्स ट्री बना रहे हैं। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए B B A B A A B B B A B A, ठीक है, जो भी स्ट्रिंग है, what ever the string is, ठीक है, उसके अकॉर्डिंग सबसे पहले हम कहाँ से स्टार्ट करेंगे, एस से स्टार्ट करेंगे जो हमारा स्टार्ट सिंबल है। अब देखेंगे, देखिए हमें क्या चाहिए, स्टार्टिंग में बी चाहिए, तो क्या इस वाले प्रोडक्शन, क्या ये वाला रूल यूज़ करें या ये यूज़ करें, हम बी वाला यूज़ करेंगे।
ठीक है। अब बी, ये तो देखिए टर्मिनल है, अब नॉन टर्मिनल चेक करेंगे, कैपिटल बी है यहाँ पे, देखिए नेक्स्ट हमें क्या चाहिए, बी ए चाहिए, इस तरह से चाहिए। ए ए एस लेंगे तो नहीं आएगा, ये वाला लेंगे तो यूज़ करेंगे तो आ जाएगा। अभी हम क्या लेंगे, B capital B and capital B, ठीक है। अब बी बी हमारे पास आ गया जो हमें चाहिए था, फर्स्ट टू आ गए बी हमारे पास। अब नेक्स्ट हमें क्या चाहिए, ए चाहिए। अब देखिए यहाँ पे या तो हम ए एस लें या ए लें सिर्फ, उसके बाद भी है बी, तो यहाँ पे हम क्या ले लेते हैं, ए ले लेते हैं, और नेक्स्ट ए बी के लिए हम क्या ले लेते हैं, ए एस ले लेते हैं, ठीक है। आगे इसी तरह से एस के लिए आप चलेंगे, एस के लिए जैसे हमने यहाँ पे लिया बी बी, वापस से बी हमें लेना पड़ेगा, ठीक है, क्योंकि ए ए बी आ चुके हैं। अब नेक्स्ट हमें बी ए चाहिए तो हम कौन सा लेंगे, ये वाला ले लेंगे, और इस तरह से बन जाएंगे, ठीक है। तो आप इस तरह से इसे बना के चेक कर सकते हैं कि अगर आ, दोनों से हमारे सिमिलर ही आ रहे हैं पार्स ट्री, तो यहाँ पे दोनों से सेम आएंगे तो आपके पास क्या हो जाएगा, ग्रामर एम्बिगुअस नहीं होगी। अगर डिफरेंट आते हैं तो क्या होगा, एम्बिगुअस होगी। अब देखिए प्रॉपर्टीज़ क्या होती हैं पार्स ट्री की। जो रूट नोड होता है पार्स ट्री का वो हमेशा क्या होता है, स्टार्ट सिंबल होता है, ठीक है। वो हमेशा क्या होता है, एस क्या होता है, स्टार्ट सिंबल, ठीक है। तो रूट नोड क्या होगा, हमेशा स्टार्ट सिंबल होगा। Each leaf node of a parse tree represents a terminal symbol. तो जितनी भी लीफ नोड्स होंगी, ठीक है, जितनी भी लीफ नोड्स होंगी, जैसे स्टार्टिंग में हमने लिया था B and then capital B आया था यहाँ, तो ये देखिए ये क्या बनेगी, लीफ नोड बन जाएगी, ठीक है। तो जो लीफ नोड होगी वो हमेशा क्या होगी, टर्मिनल सिंबल होता है। जहाँ पे जो क्या है, जो कैपिटल वाले होते हैं वो क्या होते हैं आपके नॉन टर्मिनल सिंबल्स और स्मॉल वाले टर्मिनल सिंबल्स। तो जो भी लीफ नोड्स होंगी, जो भी ट्री है उसके लीफ में जो जितनी भी नोड्स होंगी वो क्या होती हैं, टर्मिनल सिंबल्स। और इंटीरियर नोड्स क्या होंगी, हमेशा नॉन टर्मिनल सिंबल्स। और पार्स ट्री क्या होता है, independent of the order in which the productions are used during derivation. तो पार्स ट्री कोई का इससे कोई लेना देना नहीं है कि किस ऑर्डर में हम क्या जो प्रोडक्शंस है वो यूज़ कर रहे हैं। अब देखिए यील्ड ऑफ पार्स ट्री क्या होता है, कंकैटिनेशन, जो concatenating the leaves of parse tree. अब उनको क्या करते हैं हम, जो पार्स ट्री है इसकी, अब इनमें क्या कर रहे हैं, यहाँ पे बी लिया था हमने, फर्दर बी बी ले लिया था। अब जो भी लीव्स हैं, ठीक है, इनको क्या करेंगे, कंकैटिनेट करते चले जाएंगे। इस तरह से क्या कर रहे हैं, लीव्स को क्या कर रहे हैं, कंकैटिनेट कर रहे हैं, इकट्ठा कर रहे हैं, ठीक है। तो from the left, from the left produces a string of terminals, एक टर्मिनल स्ट्रिंग बन जाएगा, ठीक है। इस तरह से स्ट्रिंग आ जाएगा हमारा, और इसी को हम क्या कहते हैं, yield of a parse tree. Next हमारे पास टाइप्स ऑफ ग्रामर में आता है recursive grammar and non recursive grammar, ठीक है। नेक्स्ट क्या आता है, नंबर ऑफ स्ट्रिंग्स के बेसिस पे recursive grammar and non recursive grammar. तो जैसे हमारे फंक्शंस होते हैं, हम लैंग्वेज में देखते हैं, रिकर्सिव क्या होता है, फंक्शन जो अपने आप कोई बार बार से कॉल कर रहा है, ठीक है। इसी तरह से यहाँ रिकर्सन, रिकर्जन का भी वही मतलब है। रिकर्सिव ग्रामर और नॉन रिकर्सिव ग्रामर देखिए क्या होती है।
अभी रिकर्सिव देखिए आगे फर्दर लेफ्ट में और राइट में डिवाइडेड होती है। रिकर्सिव जो होती है लेफ्ट रिकर्सिव भी हो सकती है और राइट रिकर्सिव हो सकती है। तो देखिए रिकर्सिव ग्रामर कौन सी ग्रामर होगी? If it contains at least one production that has the same variable at its at both its left hand side and right hand side. ठीक है, अगर हम कहते हैं A A capital A small A capital A, ठीक है, तो यहाँ पे हमेशा हमारे पास ए आता जा रहा है। हम ए को अगर चेंज करेंगे तो ए से कर रहे हैं, वापस ए ए ए ए ए ए इसी तरह से आता जा रहा है। ठीक है, तो ये क्या है कि इसका मतलब एक प्रोडक्शन ऐसी हो हमारे पास जहाँ पे लेफ्ट हैंड साइड में और राइट हैंड साइड में सेम ही वेरिएबल एग्जिस्ट कर रहा है। So it is a grammar is said to be recursive if and only if it generates infinite number of strings. तो इस वजह से वो क्या करेगा, इनफाइनाइटली जनरेट करता चला जा रहा है, स्ट्रिंग्स बन आते चले जा रहे हैं। अब रिकर्सिव जो है grammar that can be left recursive as well as right recursive. तो देखिए लेफ्ट रिकर्सिव ग्रामर कौन सी होती है? लेफ्ट रिकर्सिव ग्रामर वो होगी जिसमें लेफ्ट मोस्ट वेरिएबल जो होगा राइट हैंड साइड में वो सेम होगा राइट लेफ्ट हैंड साइड के वेरिएबल की तरह। ठीक है, तो ये तो हमारा लेफ्ट हैंड साइड हो गया प्रोडक्शन रूल का। यहाँ पे हम क्या कह रहे हैं, लेफ्ट मोस्ट वेरिएबल जो है वो क्या होगा, सेम होगा लेफ्ट हैंड साइड वाले वेरिएबल के। ठीक है, राइट में जो है वेरिएबल्स उनमें लेफ्ट मोस्ट वाला सेम होगा, तो वो क्या होगी, लेफ्ट रिकर्सिव ग्रामर। ठीक है, जैसे यहाँ पे भी एग्जांपल दिया हुआ है। ठीक है, तो ये क्या ग्रामर होगी, लेफ्ट रिकर्सिव ग्रामर। और अगर राइट हैंड साइड में दिया हुआ है, ठीक है, राइट हैंड साइड के राइट मोस्ट वेरिएबल जो है, जो राइट हैंड साइड का राइट मोस्ट वेरिएबल है वो सेम है अगर इसके, तो ये क्या होगी, राइट रिकर्सिव ग्रामर। ठीक है, ये क्या होगी, right recursive grammar. Non recursive grammar देखिए क्या होगी, जो भी यहाँ पे है लेफ्ट हैंड साइड में वो यहाँ पे आपको नहीं मिलेगा। ठीक है, वो नहीं मिलेगा। तो ये वाली ग्रामर कौन सी है, नॉन रिकर्सिव ग्रामर है। ये रिकर्स कौन सी ग्रामर है जिसमें कोई ऐसा प्रोडक्शन नहीं है, जो प्रोडक्शन रूल नहीं है जिसमें सेम वेरिएबल हो लेफ्ट हैंड साइड में भी और राइट हैंड साइड में भी। चलिए अब कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देखते हैं, ठीक है, जहाँ से डायरेक्ट क्वेश्चंस बन जाते हैं। अब देखिए वो ग्रामर जो या तो क्या है ईदर और, ठीक है, ईदर और यूज किया गया है, या तो वो लेफ्ट रिकर्सिव है या राइट रिकर्सिव है, तो वो हमेशा क्या होगी, अनएम्बिगुअस होगी। ठीक है, क्योंकि एक ही चीज एग्जिस्ट कर रही है, वो सिर्फ लेफ्ट रिकर्सिव है या राइट रिकर्सिव है, तो वो क्या हो जाएगी, अनएम्बिगुअस हो जाएगी, दोनों में से कुछ एक होगा तो। ठीक है, आपका क्वेश्चन डायरेक्ट इसी तरह से स्टेटमेंट फॉर्म में आने की ज़्यादा चांसेस हैं। तो नेक्स्ट देखिए, the grammar which is both left recursive and right recursive is always ambiguous. तो देखिए या जो ग्रामर दोनों हैं, लेफ्ट रिकर्सिव भी है और राइट रिकर्सिव भी है, वो क्या होगी, एम्बिगुअस होगी। ठीक है, तो अगर दोनों होंगे तो एम्बिगुअस होगी, और अगर दोनों में से कोई एक होगी तो वो ग्रामर क्या होगी, अनएम्बिगुअस होगी।
तो देखिए जब भी लेफ्ट रिकर्सिव ग्रामर होती है तो उसे हम क्या करते हैं, कन्वर्ट करते हैं, ठीक है, और उसे राइट रिकर्सिव बना देते हैं, ठीक है, क्योंकि लेफ्ट रिकर्सिव जो ग्रामर होती है ना वो टॉप डाउन पार्सर्स के लिए सुटेबल नहीं होती है, ठीक है। आगे देखेंगे पार्सर्स भी हमारे दो तरह के होते हैं, top down and bottom up, ठीक है। तो जो लेफ्ट रिकर्सिव ग्रामर होती है वो टॉप डाउन पार्सर्स के लिए सुटेबल नहीं होती है, ठीक है, इसीलिए हम क्या करते हैं उसे राइट रिकर्सिव में कन्वर्ट कर देते हैं। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि पार्सर देखिए इनफाइनाइट लूप में एंटर कर जाएगा, ठीक है। अगर लेफ्ट रिकर्सिव क्या होगी, ग्रामर होगी तो वो क्या करेगा, इनफाइनाइट लूप में क्या कर जाएगा, एंटर कर जाएगा। तो इससे सिचुएशन को अवॉइड करने के लिए हम क्या करते हैं, इसे कन्वर्ट कर देते हैं राइट रिकर्सिव ग्रामर में, ठीक है। तो ये कैसे करते हैं, एलिमिनेट करते हैं हम left recursion from the left recursive grammar, left recursion remove कर देते हैं और राइट में उसे कन्वर्ट कर देते हैं। अब देखिए the conversion of left recursive grammar into right recursive grammar and vice versa is decidable, ठीक है। ये क्या होता है, डिसाइडेबल होता है। लेफ्ट से राइट या राइट से लेफ्ट में कर रहे हैं तो ये क्या है, नॉन डिसाइडेबल नहीं, अनडिसाइडेबल नहीं है, इट इज डिसाइडेबल। अब देखिए पार्सिंग जो होती है दो तरह की होती है, top down parsing and bottom up parsing, ठीक है। बहुत ज़्यादा इसकी डिटेल में नहीं जाएंगे, ठीक है, अदरवाइज तो बहुत टाइम लगेगा अगर एक एक पार्सर को हम स्टडी करें कि किस तरह से वो वर्क करता है, ठीक है। मैं आपको थोड़ा सा ओवरव्यू दे रही हूँ। दो तरह की हमारी पार्सिंग होती है, टॉप डाउन पार्सिंग, और यहाँ पे हम top down parsers parsers use करें, और ये क्या है बॉटम अप पार्सिंग, जहाँ हम कह सकते हैं कि बॉटम अप पार्सर्स यूज़ करें, ठीक है। तो देखिए ये लेफ्ट मोस्ट डेरिवेटिव होता है और ये हमारा होता है राइट मोस्ट डेरिवेटिव। अब यहाँ पे कौन कौन से पार्सर्स यूज़ होती हैं ये भी कई बार पूछ लिया जाता है कि ये टॉप डाउन पार्सर है या बॉटम अप पार्सर है। इसमें से भी आपका क्वेश्चन बनता है, ये चीज़ इंपॉर्टेंट है, ये टेबल भी आपका इंपॉर्टेंट है, ठीक है, क्लासिफिकेशन जो है पार्सिंग का। अब देखिए रिकर्सिव डिसेंट पार्सिंग जो है वो क्या है, टॉप डाउन पार्सिंग, और प्रेडिक्टिव पार्सिंग या जिसे हम एल एल पार्सर बोलते हैं वो क्या है, टॉप डाउन पार्सर, ठीक है। अब देखिए बॉटम अप पार्सिंग में कौन कौन सा आता है, एल एल तो किस में है, टॉप डाउन में है, और एल आर किस में आता है, बॉटम अप में, ठीक है। यहाँ पे एल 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 वन है, यहाँ एल आर क्या है, जीरो है, ये लुक अहेड नंबर होता है, सिंबल होता है, ठीक है। तो ये एल आर है, ये आगे थोड़ा थोड़ा सा देखेंगे कि ये इनकी फुल फॉर्म्स क्या हैं, बेसिकली किस लिए ये कैरेक्टर्स यूज़ किए गए हैं, ठीक है। और एल आर होता है, साथ में एस एल आर होता है, एल ए एल आर होता है और सी एल आर या एल आर वन होता है, ठीक है। तो ये सारे जितने भी हैं ये क्या है, शिफ्ट रिड्यूस पार्सर होते हैं, ठीक है। शिफ्ट रिड्यूस टेक्निक यूज़ करते हैं हम इसमें, ये क्या है, सभी शिफ्ट रिड्यूस पार्सर होते हैं और ये सारे क्या हैं, बॉटम अप पार्सिंग को सपोर्ट करते हैं। नेक्स्ट इसमें एक आता है ऑपरेटर प्रेसिडेंस पार्सर, ठीक है। एक और कौन सा आता है, ऑपरेटर प्रेसिडेंस पार्सर, ठीक है। तो ये कौन कौन सी है, L R parser, S L R parser, L A L R parser और एस सी एल आर, ठीक है। ये सब क्या है, बॉटम अप पार्सिंग को सपोर्ट करते हैं। सी एल आर को हम क्या बोलते हैं, एल आर वन भी बोल देते हैं, ठीक है, तो ये नाम आपने याद कर लेने हैं। अब देखिए जो एल एल वन है, यहाँ पे एल जो पहले वाला है ये क्या है कि स्कैनिंग कैसे हो रही है, लेफ्ट टू राइट हो रही है, लेफ्ट मोस्ट डेरिवेटिव है इसलिए ये वाला एल यूज किया, और ये नंबर क्या है, लुक अहेड सिंबल का नंबर है। Then हमारे पास एल आर जीरो आता है, तो देखिए स्कैनिंग इसमें क्या हो रही है, लेफ्ट टू राइट हो रही है इसलिए एल यूज किया। राइट मोस्ट डेरिवेटिव है इन रिवर्स ऑर्डर तो आर यूज कर रहे हैं, और जीरो क्या है, number of look ahead symbol. S L R में एस क्या है, सिंपल, एल क्या है, आ, यही सेम की स्कैनिंग आपकी लेफ्ट टू राइट हो रही है, और आर क्या है, R M D in reverse order, और वन क्या है, number of look ahead symbol. L A L R में एल ए क्या है, लुक अहेड, एल आर क्या है, जैसे हमारा यहाँ पे था सेम वही चीज़। सी एल आर में देखिए सी क्या है, कैनोनिकल, और एल आर क्या है, वही चीज़ जो हम यूज़ यहाँ पे कर रहे हैं। ठीक है, तो ये डिफरेंट जो हमारे पार्सर्स वो यूज़ होते हैं पार्सिंग में। नेक्स्ट जो हमारी फेज आती है वो आती है सेमेंटिक एनालिसिस। तो देखिए ये करती क्या है, it verifies the parse tree. जो सिंटेक्स एनालिसिस फेज देखा हमने उसमें वो पार्स ट्री जनरेट कर रही है। ठीक है, जितन जो हमारा सेमेंटिक से रिलेटेड अगर चेकिंग है वो कौन करेगा, सेमेंटिक एनालिसिस चेक करेगी। ठीक है, it verifies the parse tree whether it is meaningful और not. It furthermore reproduces a verified parse tree. It also does type checking, label checking, flow control checking, इस तरह की सभी चेकिंग कौन करता है, सेमेंटिक एनालिसिस फेज पर होती है। ठीक है, अब देखिए पार्स ट्री जनरेट किया सिंटेक्स एनालिसिस ने, सेमेंटिक एनालिसिस को दे दिया। अब ये क्या करेगा, फाइनल पार्स ट्री बनाएगा जो सेमेंटिकली चेक्ड होगा। अब देखिए इस फेज में बेसिकली करा क्या जाता है, इस फेज में ये चेकिंग होती है। ठीक है, तो यहाँ पे एक टर्म हम यूज करते हैं सिंटेक्स डायरेक्टेड ट्रांसलेशन। आपकी जो सिलेबस है उसमें भी सेमेंटिक एनालिसिस नहीं दिया हुआ, फर्स्ट टू फेजेस के तो नेम्स दिए हुए हैं, lexical analysis and syntax analysis, I guess parsing दिया हुआ है शायद। ठीक है, और थर्ड फेज के लिए यहाँ पे सेमेंटिक एनालिसिस नहीं लिखा हुआ सिलेबस में, लिख, ये टर्म मेंशन की हुई है सिंटेक्स डायरेक्टेड ट्रांसलेशन। तो देखिए यहाँ पे क्या होता है, सिंटेक्स ट्रांस, डायरेक्टेड ट्रांसलेशन में क्या होता है, along with the grammar we associate some informal notations. उस ग्रामर के साथ साथ हम क्या चीज़ एसोसिएट करते हैं, इनफॉर्मल नोटेशंस कुछ एसोसिएट करते हैं, और इन notations and these notations are called as semantic rules. और इन्हें क्या बोल रहे हैं हम, नोटेशंस को सेमेंटिक रूल्स बोल रहे हैं। अब ग्रामर प्लस सेमेंटिक रूल क्या बन जाता है, S D T, that is syntax directed translation.
ठीक है, अब अब देखिए करते क्या है सिंटेक्स डायरेक्टेड ट्रांसलेशन में, वो समझ लेते हैं। In syntax directed translation every non terminal can get one or more than one or sometimes zero attribute depending on the type of the attribute. ठीक है, जो भी नॉन टर्मिनल होगा उसे एक, जीरो या एक से ज़्यादा जो है एट्रीब्यूट्स मिल जाएंगे। Then the value of these attributes is evaluated by the semantic rules associated with the production rule. अब जो इन एट्रीब्यूट्स की वैल्यू है वो इवेलुएट की जाती है सेमेंटिक रूल्स के द्वारा, ठीक है, जो एसोसिएटेड है प्रोडक्टर प्रोडक्शन रूल के साथ। In the semantic rule attribute is val. क्या एट्रीब्यूट लिया जाता है? Val, and an attribute may hold anything, और एट्रीब्यूट होल्ड कर सकता है string value, number, memory location, complex record, कुछ भी। ठीक है, अब सिंटेक्स डायरेक्टेड ट्रांसलेशन में देखिए, whenever a construct encounters in the programming language then it is translated according to the semantic rule defined in that particular programming language. तो अब देखते हैं इसे करते कैसे हैं। तो देखिए ये प्रोडक्शन रूल है, ये सेमेंटिक रूल्स हैं, ये प्रोडक्शन रूल है, ये सेमेंटिक रूल है। सबके साथ हमने क्या किया, देखिए dot val dot val dot val, ठीक है, जो भी प्रोडक्शन रूल्स थे और ये हमारे क्या है सेमेंटिक रूल्स, ठीक है, सबके साथ हमने क्या किया dot val dot val dot val, इस तरह से हम क्या करते हैं ऐड कर देते हैं। लास्ट में जो हमारे पास आता है उसके साथ हम क्या लगा रहे हैं लेक्स वैल, ठीक है, L E X V A L. तो देखिए E dot val, E dot val जो है वो क्या है, one of the attribute of E, ठीक है, एट्रीब्यूट हो गया वो ई का। अब नेक्स्ट हमारे पास क्या है, नम डॉट लेक्स वैल। अब ये क्या attribute returned by the lexical analyser, तो ये वो एट्रीब्यूट है जो रिटर्न की है लेक्सिकल एनालाइजर ने। नेक्स्ट देखिए कैसे हम इम्प्लीमेंट करते हैं सिंटेक्स डायरेक्टेड ट्रांसलेशन को, हम इम्प्लीमेंट करते हैं by constructing a parse tree. ठीक है, पार्स ट्री जनरेट करते हैं और किस तरह से जनरेट होता है, देखिए left to right depth first order रहता है, left to right depth first order रहेगा और उस ऑर्डर में हम क्या करते हैं जनरेट करते हैं और वैल्यूज़ हमारे पास आ जाती हैं, उसके अकॉर्डिंग हम क्या करते हैं चेक कर लेते हैं। ठीक है, एज अ रिजल्ट हमारे पास वैल्यूज़ आ जाती हैं ये। ठीक है, नेक्स्ट एक टॉपिक आपके सिलेबस में मेंशन्ड है रन टाइम एनवायरनमेंट। ठीक है, तो देखिए रन टाइम एनवायरनमेंट में बेसिकली वो सब चीज़ें आ जाती हैं जो हम रन टाइम के लिए सोचते हैं, लाइक एलोकेशन कैसे होगा, कॉल बाय वैल्यू है, कॉल बाय रेफरेंस है, पॉइंटर्स हैं, वो सब चीज़ें यूज़ हो रही हैं। ठीक है, जो चीज़ें हम सोचते हैं वही सब चीज़ें आती हैं इसमें, वो चीज़ें हम यहाँ डिस्कस नहीं करेंगे। ठीक है, एलोकेशन में स्टैटिक एलोकेशन है, डायनामिक एलोकेशन है, या कॉल बाय वैल्यू है, कॉल बाय रेफरेंस है, कॉल बाय पॉइंटर्स है। ठीक है, ये सब चीज़ें तो हो जाएंगी। हम यहाँ पे एक चीज़ जो डिफरेंट है, जो हम वैसे नहीं नॉर्मली बात करते हैं, वो चीज़ को डिस्कस करेंगे, वो क्या है, एक्टिवेशन ट्रीज। ठीक है, यहाँ पे हम एक्टिवेशन ट्रीज की बात करेंगे तो देखिए ये एक्टिवेशन ट्रीज में बेसिकली क्या होता है कि फ्लो चेक किया जाता है कि किस तरह से एक्टिव मतलब जो हमारी आ, ये है स्टेटमेंट्स है एग्जीक्यूट होंगी। ठीक है? लाइक यहाँ पे एग्जीक्यूट हुई तो फिर उसकी वैल्यू यहाँ पे गई, अभी यहाँ से आई, इस तरह से जो भी है जैसे भी एग्जीक्यूट हो रहा है वो चीज़ चेक की जाती है। ठीक है? तो जो पूरा कोड है हमारा उसके अकॉर्डिंग एक्टिवेशन ट्री प्रिपेयर किया जाता है। ठीक है? जो हमें क्या बता रहा है फ्लो किस तरह से हमारा डेटा फ्लो कर रहा है या कैसे हमारा पूरा प्रोसेस हो रहा है। ठीक है? इसके साथ साथ हमारे कुछ चीज़ें होती हैं जैसे कि एलोकेशन और आ, किस तरह से हम पैरामीटर्स को पास कर रहे हैं रन टाइम एनवायरनमेंट में। That's all for this session. आज की सेशन में देखिए हमने कंपाइलर्स की थ्री स्टेजेस कवर की, थ्री फेजेस कवर किए, lexical analysis, syntax analysis and semantic analysis. ठीक है, थ्री मोर फेजेस आते हो जिसमें हमारे पास कौन कौन सी आ जाएंगे, इंटरमीडिएट कोड जनरेशन आएगा, then code optimization and code generation. ठीक है, थ्री और फेजेस हैं, उन्हें हम नेक्स्ट क्लास में कवर करेंगे। ठीक है, होप ये सेशन आपके लिए यूजफुल रहा होगा। चलिए, stay connected and keep learning.